साध्यूत प्रदेश के जबब शीतापुर से एक बड़ी खबर सामने आ रही है यहां एक बेटी और पिता ने पंखे से लटक कर खुद खुशी कर ले जिहां डेबल शुषाइट की इस घड़्डा से पुरे लाखे में शंसनी फैल कर लिए बताया जाल है कि पहले बेटी ने पंखे से बाग में पिता ने उसी पंखे से कमरे में फांसी लगा लिए घड़ना खेरा बार खनाच शेतर के नामकारी गाउं की है सूचना दने पर पुलिस ने घड़ना स्था पर पहुँच कर शबगा अपने कब्जे मेरे कर पोस्ट मार्टम के लिए भीज दिया है अभी तब लिजानकारी के मुतावित 18 पर शें मृत्यकार शालू अपनी मां की मौत के बाद से काफी परिशान रखी लिए जिसके चलते उसने फांशी लगा कर आत्माहत्या कर ली जबके उसके पिता नी पुत्री वियोग के चलते फांशी लगा ली सियोचिटी पियुष कुमार्ट सिंह ने बताया कि नांकारी काउम मांसी सूरच अपनी तीन बेटियों के साथ फहराबाद ठाना इलागते के नांकारी काउमें किराय की मकाथ में रखा योग सिलाई कर परिबार का भरण पोशण करता था सुरच की पत्नी की मौत लगों दो साल पहले हो गए थी मां की मौत दे बाग बेटी मांसी कुरूप शे परिशान रहने लगी थी इसी के चट्थे वह मंगलबाग को घर के कमरे में पंखे से लटक कर आद महत्या कर दे उन्होंने कहा कि बेटी की मौत दे बाग पिताब काफी विच्छा था इस वज़े से उसने भी घर के अंदर पुलिस पुष्टाज कर आद महत्या के काड़ों को जानने का प्रयास कर रही है पुलिस दे कहा है कि अभी तक यहां नहीं सबस्ट हो सका है कि लड़की की मौक की वज़े उसकी मां कि म्रत्यू से जुड़ी है या कुछ और है पुलिस मांदा दर्श कर आगे की चार्च मे जिए भी